किसान साथियों नमस्कार आप सब का हार्दिक स्वागत हैं अमेजिन किसान के यूट्यूब चैनल में किसान साथियों उत्तर भारत में ये कहा जाता है कि केले की खेती किन्ही कारणों से नहीं हो सकती मैंने भी निश्य किया था कि पिछले वर्ष केला लगाऊं और ये कहा जाता है कि यहाँ पर टेंपरेचर पूरवी भारत की अपेक्सा तीन से चार डिगरी कम रहता है ऐसा मुझे मेरे जिले के डियेच्चों ने बताया था जो उध्धान विभाग अधिकारी है उन्होंने बताया था और सर्दियों में ये पत्ते खराब कर देता है इसलिए यहाँ पर केले की खेती संभव नहीं है किसान सातियों मुझे पता चला कि कई किसान हमारे छेतर में बहुत अच्छी केले की खेती कर रहे हैं उन में से एक है रजनीश त्यागी जी जो दतियाना गाउं जिलाहापुड के रहने वाले हैं और पिछले बारा वर्सों से ये केले की खेती कर रहे हैं किसान साथियों मैं तीन दिन से बुलन सहर के छेतर में था, सुभह मैंने एक मेरे साथी है रवी कांतियागी उन्होंने मुझे एक वीडियो भेजी और जिसमें इनके बारे में जिकर था, तो मैंने सोचा ये मेरे रास्ते में है और क्यों ना मैं उनसे मिलो, किसान साथियों जितनी भी वीडियो खेती पर बनाई जाती है, बागवानी पर उनमें लाखों की आमदनी दिखाई जाती है, तो आमदनी तो हम पूछेंगे इन से के इन्हों ने ये क्यों किया, चुकि इनके पास बहुत अच्छी जमीन है, लगबग 30 एकड़ के करीब जमीन है, और इन्हो ने ये सोचा कि मुझे इसमें कुछ गन्ने के अलावा कुछ और भी काम करना चाहिए, जिससे के मुझे आमदनी आप सब को पता है कि हमारे उत्तर भारत में जो ये चार-पांच दिस्टिक मुख्या है, इनमें हमारा गन्ने की खेती मुख्या है और गन्ने का पेमेंट कभ रजनी जी आपका स्वागत है अमेजिंग किसान चैलल में, आप थोड़ा किसानों को अपना परिचे दीजिए, मेरा नाम रजनी स्ट्यागी है, गाउं हमारा धत्याना है, दिस्टिक हपल में पड़ता है, जो ये है, रजनी जी आपने ये कब सोचा कि मुझे ये खेती के पता नहीं केला बिकेगा या केला सर्दी से मरेगा, ये क्या विचार आपके मन में आए? और गन्ने में इंकम है, तो उसका सबसे बड़ी समश्या इसमें ये भी है, जी, के चीनी मीलो के आज की तारिक में तनी राजनीती है, जो ये गन्ने पर है, समय पर है गन्ना गिरता नहीं, गन्ने के बाद में पैमेंट के बड़ी समश्या हो जाती है, जी, लेवर बहुत मैंने केले लगाने कारा जी तो हमने 2000 बारे में इसके केले की सुर्वात करी जो है रजी जी ये बताइए कि जब आपने इस केले का सोचा तो इसके बारे में ये भी सोचा होगा केले का ही क्यों सोचा आपने आम का क्यों नहीं सोचा अमरूद का क्यों नहीं सोचा अनार का क्य कीउ सोचा यह बताई यह के दो नया काम करना चाहिए को नया काम और अपना कर अइस टाइम अपने हां थाने जी तो एक बार कुमने लिए गए इस पहरा नेगे बारे में अच्छाइज था इज ट्थी और रेट वी जो है हमारे हैं सबसे बादा प्लस्पेंट के एक और महाराष्ट में केले का रेट 7 रुपे किलो है तो हमारे हैं अलगभग आपी समझो के वही रेट बार रुपे बढ़ जाएगा अपने आपी क्यों के अगर कोई किसान अपारी यहां से लेका आएगा 7 रुपे तो पांच रुपे उसे ट्रांस्पोर्ट का वहन करना को डूंद method उसे लिए को रिख तो आपके मन में यह भी आया होगा कि जब भी कोई इस तरह का काम करते हैं तो उसमें नुकसान होने की क्या-क्या संभावनाय तो हमें साथियों को यह बताइए कि केले में जब आपने शुरू किया तो यह संभावनाय आपको पता लगी और तो उनका निराकंड किस प्रकार अगर आप पश्चमी यूपी में केले का टाइम लगाने का सही रखोगे तो आप यू समझो हंड़र्ड परसंट आपके सकस्स होने के चांस है अगर आप 15 जून के बाद मौसम को देखे हैं 15 जून के बाद पूरी जुलाई अगर आप डेड जो मैंने यह देखा है जो मैंने इसका सर्वे किया कि केला लगाने के लिए जो हमारी जमीन हमारी बलूई दोमट मिटी है जिसमें पानी नहीं रुकता है क्या केले को बैड पर लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए और लगाना चाहिए तो इसे बैड पर क्यों लग बरसाथ वालन नहीं भड़ता है तो आप प्लैन खेत में भी लगा सकते हैं उसमें ऐसे चीव च्लते हैं, जैसे हम यह देखते हैं के यह हमारा बेड है ये मान लीजिए कि ये एक फिट चोड़ा है हमारा तो हमें पोधा यहां लगाना चाहिए या बैड के बीच में लगाना चाहिए हमें साइड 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 में लगाना चाहिए हमें ही हुई है या मिट्टी चटा दिये ताकि इसके दो ही कारण होते हैं कि बोध्ह को सपोड मिले कि पोधा चूकि लंबा होता है तो पो तो पो तो यह तो हई इसका बाद किसान साथियों देखे मैं अमरूद और नीमू में भी यही कहता हूं कि जड़ पर तने पर पानी छूना नहीं चाहिए अगर आपके तने पर पानी छूता है वहां नमी पहुंचनी चाहिए तने तक तो आपका फंगस के रोग और जड़ गलन रोग होता है वह सबसे अधिक होता है और जड़ गलन में अगर एक बार जड़ चोक हो गई तो उससे बहुत सारे रोग होते हैं फुजेरियम फंगस भी होती है रैजयोक्टोनिया भी होता है और पोदा धिरे-दिरे आपका शुक्री जब हम इसको पोदे को लगाएंगे तो खेत की क्या तैयारी करनी चाहिए हमारे को किस प्रकार और कितना खाद हमें देना चाहिए पोदा लगाते टाई और किस प्रकार तैयारी करना चाहिए यह बताईए सबसे पहले तो हमें जो है मैं के महने में जब गयो हूं कट जाता है या का खित कोई खाली हो को आपने कोई अपने अरिक्स्स वाद में आप ऐससे जाइब जाएबू कर दो नए प्रीक चाप जाएगा उसके बाद में आप उसको मिलने और अची तरीक से हैं पड़ते जो आप क्यांना तर उपुछा जिएत पर तक्यां काम जड़ कर भाई ऐस ग्रूए और फिर JAMES पर बेड़ पर लगाना है तो आप निसान को अनुछु तर Sit के चैसे बाद है बाध कफ़ता ह्त्सकेना रिणा प्रयाता कर लगा ओंना हुट उन्सक्राना सवाल उठाbitा कि अपून impairment खैज और गोबर के खाद में अधिकतर भाईयों को देखा आए कि गोबर कोड़ते रह लख जाता है और जब उसे डालते हैं तो उसे गडाराती है हमारे खेत में तो यह दीमक । गडार के और जहां केला का पोधा होता है, तो वहाँ दीमक अपना भी खतम होता है, उस खेत में जो है, कभी द्यमक होती णहीं मैं एक अपने अब एका अपनी अपने केले का तो आपकी अपनी खितम हुए गेलागा। नाफनी तो प्लम केले केसके कि अगर第一個 कोई नाफनी है। और उसमें दीमक की समस्या है और उसके चारों तरफ हम केला लगा दें तो कुछ हद तक वो समस्या हमारी खतम हो जाएगी बिलकुल मैंका 100 परसंट आप प्रक्टिकल करकर देखें आज सीज का जी देखें किसान भाईयो यह कितनी अच्छी बात निकली कि अगर आपके हैं द पोदे की खेथ की तैयारी हो गई हमने जुताई करा ली सब काम हो गए अब हमें कौन सी वराइटी की पोद लगानी चाहिए और यह कितने रुपे की पोद आती है और तीसरी चीजे कितनी डिस्टेंस पर लगाना चाहिए आइडियल डिस्टेंस क्या है आपके बारा साल के अब भी आपके एक्सपिरियंस के साथ से लिए को दिए तो इसका है सात आप पांच पर लगा सकते हो और एक तरीका हमने जो पर इस साल लगाया है वह बहुत वह अश्या तरीका है जो यह प्र ना लाइन पांच और पोदे तो पोदा पांच ना जिए यह बलराम याद हो बलराम किसान बताता हूँ एक लिए जा जो को यह को यह अजा सान बदा नुड़ करे पहता है एक लिए जान पता नुड़ को अजा है जो पांच विए एक दूसा टाइक उसता लगाया है कि हम रगा रुपन ने दो लाइन उख पर च्छोड़ दिया तो इसी तरह ऐसा साइकल चल बनता चला गया पूरे खेत का वो और पोधे से पोधे की दूरी पोधे से पोधे की च्छाइट एजी तो इसमें यह फाइदा हुआ कर लगबाग पचीस पोधे तो लगबाग पचीस देड़ तो फालत हुआ हमारे एकडम कि शोफट की जगहे में आप 6-7 महने जब तक अफार वुत माता है उस टांअ तक आप टांग जो है किसान साथियों जीन भाईयों को अगर इस केले की खेती में इंट्रेस्ट है एक बात का ध्यान रखिए मैं बार बार इस बात को दोराता हूं कभी भी किसी की बात पर विश्वास इतना अधिक मत करिये के आपके पास 30 बिगे जमीने और 30 बिगे में आपके इला लगा दें आप उसे एक एकड़ से सुरू करिए कोई भी काम हो हो सकता है मैं रजनीश दी से मिलकर इनका परचार कर रहा हूं या मैं इनसे कह रहा हूं इनकी बिकरी बढ़वा रहा हूं कुछ किसान भाई मुझे कहें पोधा जब आप ले जाएंगे वो मरेगा नहीं और 16 रुपे का पोधा ये आपको देंगे तो आप जनवरी के बाद में इनके पास बुकिंग करा सकते हैं अच्छा एक सवाल और मैं पूछना चाहता हूं आप से कि जब आपने पोधे लगाए जनरली हम यह करते हैं मैंने बहुत से भाई देखे के पोधा लगा दिया और अम्रूद का जैसे मैंने अभी आपका अम्रूद का पोधा देखते ही बताया कि इसमें दो गल्तिया हैं इनको ठीक करिए क्या गल्तिया अमूमन किसान करेंगे पोधा लगाने के बाद में दो ती जो अपने एक्सपिरियं पंद्रा जून से लेकर बीस पच्ची जुलाई तक लगा जो है अब लगाओ उसके बाद में अगर अगस्त के में जाएंगे वह मैंने देखे हैं लगए 90 परसंट के सार फिल हो जाते हैं है कि सर्दि आती है हमारे हैं जो नुकसान है वो जो एक सदी का मामला रहे चाह आज हमारी है अगर आप सितंबर उसमें जून-जून-ब्रचिया बढ़ नागा होगे तो इसमें इतनी महत करो इतनी चैर रखो आजी कि सर्दी तक 8-7 पृत का पधा हो जाए जब आपका 800 तो आपका पोदा वो खराब नहीं होगा पत्ते तो उसके सुखेंगे पर जैसे फ्रवरी आएगी वो पोदा कर लेगा उसको नुक्सान उसका हुआ है अगर आप उसको जो है अगस्त के महने में लगा होगी पोदे को तो वह छोटा पोदा होगा सब्सक्राइब तो लिहाज किसी अइसे आदमे के संपरक माड़ी को रहना चाहिए कि उसकी खाद लगाने का तरीका किस्टयम लगाना चीए दवाई कौन सी फंगस की क्या दवाई है जो इसका इस्तमार होता होता है तो उसके तरशम नहीं बहुत जरूरी है पहले बार किसान के लिए जब बाद में ज कर दो लागा तर चार्वाइब कर दो और जाद कर दोड़ा ने निराइगुड़ाई कर तो जैसे मैं कहता हूं कि तन्हे से तो किसान साथियो इन्होंने चार मुख्य बाते बताई है कि पहला बताया है टाइमिंग के आप 15 जून से लेकर 20-25 जुलाई तक ही पोधे का पोधार उपन करें रामसरण जी तो 15 जून से 30 जून तक ही लगाने की बात करते हैं और इन्होंने सिरफ उसे 20 जुलाई तक बढ़ाया है चुकि इनका भी एक्सपिरियंस है लगाया था आपने देखा होगा वह बाग उसकी हर्वेस्टिंग अब तक हो चुकी लब आप समझे एक महने पहले पर और दूसरा इन्होंने बताया है कि पोधे को उसका पानी का ध्यान रखना है कि उसमें जो है ना कोई लगाते टाइम कोई खाद नहीं डालना है और उसके पानी का ध्यान रखना है आपको तीसरा इन्होंने बताया है कि खाद एक महा होने के बाद जब पोधा चल पड़ता है तो थोड़ी थोड़ी खाद वो ही आपकी डिएपी और आपका पोटास ये चीज पड़ेंगी और एक अधिकतर जो देखी गई है वो फंगस की बिमारी है जिसमें के कार्बन डीजम का हम इस्प्रे करते हैं लेकिन किसी अनुभवी किसान की या व्यक्ति की देखरेख में ऐसा नहों कि आप सोचे फंगस आगई और मैंने उसमें यह कर दी है और एक चीज इन्होंने बताई है कि अगर आप इसको जो इसके आसपास है जब मिट्टी लगाएंगे तो यह चार चीजे इन्होंने मुख्य रूप से बताई है अच्छा अब आप यह बताईए कितना माई बढ़ा हो जाएगा पोधा जब हम उसे अगर 15 जून से लगाएंगे तो दिसम्बर तक किस बढ़ा हो जाएंगे थाजिए यह बाइचाब यह पोधा खड़ा है यह दिखाए यह पोधा खड़ा है यह कितने महीने का पोधा है यह मेरी निगाम है जैसे हमने इसका पोधा चुड़ा था ना वह लेट हो गया यह इसलिए इसका फर लेट है अगर जो आप इसको जून के महीने में पोधा लगता ना हो तो अब तक वह मतलब अगर जून में हम पोधा साथियों देखें मज़े की बात है कि अगर पंदरा जून को आप पोधा लगा देंगे तो अक्टूबर तक आप उसका फल ले लेंगे मुझे तो अभी भी यकीन नहीं आ रहा है लेकिन मैं इसे करूंगा तो यह कह रहेंगे यह थोड़ा उस जोला इस बार में लगए लगाते हैं ना उनकी साथ में यह समश्या होती है फल उनका जो है लेट आता था और लेट आने के बाद में सद्धी किसांन साथियों मैं इस तरह से अपने अमृट की कटिंग की थी कि मेरा जब नोरात्री होई थे और 12 तरह मेरे पास इतनी मतलब डिमांड थी के मेरे पास अमरूद नहीं थे और मेरा अमरूद तब खतम हो चुगा था जब मार्किट में अमरूद सुरू हुआ था फिर आपको सब को पता है के वो क्या कहानी है इसलिए टाइमिंग बहुत जरूरी है आप लगाईए और थोड़े से सुरू आत कीजिए करन पास अब आफ़ के अपने बताया भी के आप के पास थीसवे की जमीन है तो आप एक साथ की सिक चौंग चुक्त करो मेरा मानना यह है कि आगए अगर आपके पासओ 30 के जमीन है तो थोड़ा थोड़ा उसमय जैसे बागवानी है केले के बागवानी हो गया एक एकड़ा ग ज्यौमा हो गया क्रूल है 。」। हоры 37 बाग स्था करने एकड़ ब तो इन्हों और नीआ कितने एकड़े बौड चाहर। एकड के करीब केला है और नीमू लगबग है तीन एकड के आसपाजी तीन एकड लेमन है इनका और जो पपीता है इन्होंने मुझे पपीते का पेड दिखाया जो लेमन के बीच में दो साल तक इन्होंने लिया और तीन चार पेड चोड़े हुए हैं जो बहुत उचे हो गए से एक ही नहीं करना चाहिए जैसे कि मैं बताता हूँ अगर आपको पांच एकड अमुरूद लगाने आपके पास जमीन अधी का तो मैं हमेसा यह कहता हूँ कम से कम तीन वराइटी लगाईए एक वराइटी के पीछे मत जाईए इसी प्रकार आपको फसल भी कहीं लगानी चा कराता हूँ मैं पहले थोड़ा विच्रन करते हैं आज है यह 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 किस वर्स का पोदा था यह वाला इस साल का बना था इसकी हर्वेस्टिंग हो चुकिए यह जून में लगा था पिछले साल नहीं जून में छोड़ा था हमने यह जो हमारा बाग है किसान साथियो यह बाग इनका साथ बार कट चुका यह जून के बाद में छोड़ा था और इसकी हर्वेस्टिंग ले चुके हैं यह बिल्कुल आप देखिए इससे सब खतम हो चुका और देरे देरे इसको यह गिर जाएगा इसको हटा देंगे बाद में इसके अगली साल इसकी बराबर में जो यह देखिए यह कितना बड़ा हो गया इस पर फल आएगा और साथ में भी देखिए यह निकल रहें इनका प्रबंदन अलग तरीके से होता है यह कटती रहेंगी समय समय आप यह देखिए इसमें कहीं भी इन्होंने बैड का सिस्टम नहीं बनाया है अच्छा अब मुझे यह बताईए कि आपके हिसाब से छे फिट पर पहली दो लाइन करें फिर दस फिट जगे चोड़ें और फिर छे फिट करें तो इन्होंने मुझे बताया कि इस तरह से दो सो दस पेड़ एक बिगा में लगेंगे हमारे हां भी जो छे बिगे का एक एक कड़ होता है वोई 43,500 स्क्वाइर फिट या 4,046 स्क्वाइर मीटर तो एक बिगे में आपके 210 पेड़ लगे तो मैं जैसे तीन बिगे की सोच रहा हूं तो मेरे 630 से 650 पेड़ लगेंगे इस प्रकाल जोना उन 650 पेड़ से हम ये मान कर चलते हैं कि हमारे मान लीजे 50 पेड हमारे खराब हो गए या कमजोर रहे गए 600 पेड़ हमारे ठीक लिए और मैंने सही तरीके से उनकी देख बाल भी तो मुझे कितना फल प्राप्त होगा अगर आप अच्छा केला करोगे बैस समय पर देख बाल करोगे खाद पानी के वागर केर करोगे तो आप ही संजो 30 किलो पर प्लांट का अवरेज आएगा 30 किलो पर प्लांट का अवरेज आएगा ठीक जिए और आप लगा लोग 30 किलो के हिसाब से अगर हम 10 रुप किलो भी माने तो आपको तीन रुप का एक प्लांट हो गया और हमने छे 600 पोदे आपके बाग माने वो तो लगबगो 6-18 लगब तो आपका तीन बिगे में बठेगा तो इनका बापको होगी उससे जो है तो किसान साथियो इस सिद्धान को समझे के तीन बिगे जो मैं लगाने जा रहा हूं या कोई के मान लीजे कोई भाई है तो उसको 600 पोधे लगेंगे 600 पोधों में से अगर 30 केजी परती पोधा उत है और 10 रुपे के जी बी ये तो कहरे हैं कि मेरा 12 रुपे क्विक है 12 से कम कभी नहीं विका 15 बी पही कि prá 12 से कम कभी नहीं विका लेकिन फिर भी हम छोड़ देन रुपे के जी हमारा खेतुटमे से बिग जायेगा तो आपको 1807 थान बिगे मैं से और आपको कुल 8 महा कि मतल तो बारा अगर हम लगाते हैं, 20 रुपे का भी पउदा लगाते हैं, tracking तो 20 देड़ लाक की आमदनी मिली उससे, अच्छा उसे भी मैं और कम कर देता हूँ, आप और लगा लीजिए कि मैं सोकीन आदमी हूँ, दो मजदूरों का भी है, पचास हजार और कर दिया, तो तीन बिगे में से एक लाक की आमदनी का मतलब यह है, दस हजार और कम कर दीजिए, तीस हजार रुपे नगद आपके हाथ में आएंगे, पर बिगा, जो की गन्ने में मैंने आज तक नहीं सुने हैं, गेहूं में नहीं सुने हैं, यह तो हुई इसकी बात, लेकिन यहां भी वो लाको की आमदनी नहीं है, मेहनत आपको करनी पड़ेगी, समय पर पानी देना पड़ेगा, बाग में जाकर ध्यान रखना पड़ेगा, इस बात का और यह सब चीजे आपको करनी पड़ेगी, और कोई चीज जो आप बताना चाहें, किसान भाईयों को जो मतलब शुरू करना चाहते हैं, किया लेकिते हैं, अपने जो है इसका अब टाइम चला किसान भाईयों, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ, मैं इनसे काफी देर बात की, अगर आपके गहूं कटते हैं, लगबग 20 अपरेल तक गहूं कट जाते हैं, आप उसमें तुरंत कटने से पहले थोड़ा पानी दे लीजिए, उसमें खाट डा लिए खूब दबा क और उसमें धेंचा, देखिए हमारे गुरूप में हमेशा ये बात होती है कि धेंचे से हमें कार्बन बहुत मिलती है, और कार्बन जीवान वो के सर्वाइवल के लिए, यानि उनके जिंदा रहने के लिए बहुत जुरूरी है, अगर आप खाद भी देंगे और जीवान जाएगा और आप हर तरीके से उसकी खेत को अगले 15-10 दिन में तयार कर सकेंगे और इस प्रकार 20 जून तक आप केला लगा सकते हैं, अगर आपको रजनीज जी से पोदे चाहिए, तो मैं इनका नंबर स्क्रीन पर दे रहा हूं, आप इने फोन करिए और बुक करिए, और अगर कोई संसा है आपके दिमाग में, वो भी इन से पोच सकते हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखें, कि जैसे मुझे लोग करते हैं, कि आप 9 बजे, 10 बजे इस प्रकार गाउं में 6 बजे अंधेरा हो जाता है, 7 बजे खाना खा लेते हैं, तो थोड़ा दिन में इस बात क ध्यान रखें, किसान साथियों ये थे हमारा प्रजेंटेशन के केले की खेती के उपर, मैं रजनी जी से मिलने आया था, आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, ये वीडियो कैसा लगा, इस पर कमेंट करें, और मुझे बताएं कि क्या कुछ और कमी रह गई, किसी के साथ विदा लेता हूँ, धन्यवाद, नमस्कार, जैहिन, जैभारत, बंदेवाद,